वर्ड कप दो हजार तईस में मोहमद शमी ने अपनी शानदार गेंद बाजी से सबका दिल जीत लिया मोहमद शमी ने साथ मैचों में 24 विकेट लिये और वो टूनामेंट में हाइस विकेट टेकर रहे शमी की सफलता पर देशवासी जूमते हुए नजर आए जबकि पाकिस्तान के कुछ पूर्व खिलाडियों ने उनकी आलोचना की अब शमी ने पाकिस्तानी खिलाडियों पर निशाना साथते हुए कहा है कि वो उनकी सफलता को पचा नहीं पा रहे है दरसल वर्ड कप में शमी को शुरु आती मैचों में खेलने का मौका नहीं मिला था बांगलादेश के खिलाफ मैच में जब हार्दिक पंडिया चोटिल हो गए तब टीम सही होजन में बदला हुआ और शमी को शारदूल की जगा शामिल किया गया शमी ने निउजिलेंड के खिलाफ अपने पहले मैच में ही पांच विकेट लिये इसके बाद उन्होंने पीछे मुड कर नहीं देखा शमी ने इंगलेंड, स्रीलंका और साउथ अफरीका का बुरा हाल किया इसी बीच पाकिस्तान के पूर्व करिकेटर हसन रजा ने एक बेतुका बयान दिया उन्होंने कहा, आइसीसी शायद भारती देज गेंद बाजों को अलग-अलग गेंदे दे रहा है इसलिए वो इतना मूवमेंट हासिल कर रहे है शमी इस बात पर ध्यान देने वाले पहले भारतीय करिकेटर थे उन्होंने साजिश की थियोरी की आलोचना करते हुए सोशल मीडिया पर स्टोरी लिखी थी और अब वर्ड कप के खत्म होने के बाद एक पॉड़कास में उन्होंने हसन रजा सही उन तमाम पाकिस्तानी खिलाडियों की आलोचना की जिन्होंने टीम इंडिया पर सवाल उठाए थे मुझे पता है कि सच बोलते समय मैं कड़वा हो सकता हूँ लेकिन अगर इन सब के बाद भी मैं अपना मूँ नहीं खोलूँगा तो ये सही नहीं होगा मैं किसी से इर्श्या नहीं करता यदि आप दूसरों की सफलता का आनल लेना शुरू कर देते हैं तो आप एक बहतर खिलाडी बन सकते हैं मैं वर्ड कप की शुरुआत में नहीं खेल रहा था जब खेल रहा था तब पांच चार और उसके बाद लगातार पांच विकट लिए कुछ पाकिस्तान के खिलाडियों को ये बात हजब नहीं हो रही तो मैं क्या करूँ मुहमद शमी ने आगे का उनके दिमाग में ये बात बैठी है कि हमारी टीम यानि पाकिस्तान भारत से बहतर है भाई बेस्ट वो होता जो समय पर सही प्रदरशन करे आप बिना किसी कारण के विवात पैदा कर रहे हैं कि तुम्हें गेंद या कुछ अलग मिल रहा है किसी और कंपनी की गेंद मिल रही है तमाम तरह की बातें आप कर रहे हैं सुधर जाओ यार शमी ने भी कहा कि पाकिस्तान के ही दिगजवसी मकरम ने अंतरास्टी क्रिकट में गेंदो के चैन की प्रक्रिया को समझाया लेकिन इसके बावजूद वहां के कुछ पूर्व खिलाडी लगादार इस तरह के का बेतु का बयान दे रहे हैं